Hello friends, welcome to Studykar. मैं हूं आपका दोस्त प्रभाकर। आज के इस इंपॉर्टेंट लेक्चर में हम सभी डिस्कस करेंगे 6 जून 2024 के मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन। तो आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक जरूर देखेगा। पहला और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत किसके द्वारा की गई है? आंसर हो जाएगा पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा। तो पीएम नरेंद्र मोदी जी के द्वारा 5 जून यानी विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर एक पेड़ मां के नाम अभियान की शुरुआत की गई है, जिसमें उन्होंने एक पेड़ भी लगाया है बुद्ध जयंती पार्क नई दिल्ली में। तो पीपल का पौधा उनके द्वारा लगाया गया है 5 जून 2024 को विश्व पर्यावरण दिवस के मौके पर। और उन्होंने ये संदेश दिया है कि एनवायरमेंट को बचाना कितना जरूरी होता है, यानी कि पेड़ जब हम लगाएंगे तभी हमारा एनवायरमेंट बच सकता है। आपको याद रखना है कि विश्व पर्यावरण दिवस 2024 की थीम है भूमि बहाली, मरुस्थलीकरण और सूखे से बचाव। सेंट्रल गवर्नमेंट की कुछ प्रमुख योजनाएं डिस्कस कर लेते हैं, जैसे टेलीमानस योजना 10 अक्टूबर 2022 को शुरू की गई थी। Mission life PM Modi ji के द्वारा केवड़िया गुजरात से शुरू किया गया था 20 अक्टूबर 2022 को। डिजिटल शक्ति 4.0 राष्ट्रीय महिला आयोग के द्वारा शुरू किया गया था 16 नवंबर 2022 को। अमृत भारत स्टेशन योजना रेल मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई योजना है, जो कि 27 दिसंबर 2022 को शुरू की गई थी। इसके अंतर्गत जो रेलवे स्टेशन है उनका डेवलपमेंट किया जा रहा है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की शुरुआत 11 जनवरी 2023 को की गई थी। आरोग्य मैत्री योजना 13 जनवरी 2023 को। जल जन अभियान की शुरुआत 16 फरवरी 2023 को और 75/25 पहल स्वास्थ्य मंत्रालय के द्वारा 17 मई 2023 को शुरू की गई थी। और दोस्तों, इसमें जो हाई ब्लड प्रेशर से संबंधित रोगी है उनकी पहचान करना है, तो 75 मिलियन लोगों की पहचान करने के लिए 2025 तक के लिए यह पहल शुरू की गई है। विवाद से विश्वास 2.0 योजना वित्त मंत्रालय के द्वारा शुरू की गई थी 2 अगस्त 2023 को। मेरा बिल मेरा अधिकार योजना वित्त मंत्रालय के द्वारा 1 सितंबर 2023 को शुरू की गई थी। पीएम विश्वकर्मा योजना काफी इंपॉर्टेंट है, तो ये 17 सितंबर 2023 को शुरू की गई थी। पीएम जनमन योजना 15 नवंबर 2023 को शुरू की गई थी। और पीएम सूर्य घर योजना, जिसमें मुफ्त बिजली प्रदान की जाएगी जिन घरों में सोलर पैनल लगाए जाएंगे, तो ये 13 फरवरी 2024 को शुरू की गई थी। ये योजना काफी इंपॉर्टेंट है, इसको आप नोट जरूर कर लीजिएगा। आज के बूस्टर में डिस्कस करेंगे हम पर्यावरण से संबंधित सभी दिवस।
जैसे विश्व पर्यावरण दिवस तो 5 जून को मनाया जाता है, सभी को पता है। अच्छा, पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है? 22 अप्रैल को। विश्व जल दिवस कब मनाया जाता है? 22 मार्च को। विश्व महासागर दिवस कब मनाया जाता है? 8 जून को। इसके अलावा विश्व वन्य जीव दिवस कब मनाया जाता है? 3 मार्च को। अंतर्राष्ट्रीय जैविक विविधता दिवस कब मनाया जाता है? 22 मई को। अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस 21 मार्च को। विश्व आर्द्रभूमि दिवस 2 फरवरी को। अंतर्राष्ट्रीय जलवायु कार्रवाई दिवस 24 अक्टूबर को मनाया जाता है। अच्छा, विश्व गौरैया दिवस कब मनाया जाता है? 20 मार्च को। नदियों के लिए अंतर्राष्ट्रीय कार्रवाई दिवस कब मनाया जाता है? 14 मार्च को। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? 23 मार्च को। विश्व कछुआ दिवस 23 मई को। और विश्व वर्षा वन दिवस मनाया जाता है 22 जून को। इसके अलावा दोस्तों अंतर्राष्ट्रीय उष्ण कटिबंधीय दिवस 29 जून को, प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस 3 जुलाई को, विश्व सर्प दिवस 16 जुलाई को, विश्व हाथी दिवस मनाया जाता है 12 अगस्त को और विश्व गेंडा दिवस 22 सितंबर को मनाया जाता है। इस प्रकार से पर्यावरण से संबंधित जितने भी दिवस थे जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सभी को कवर कर लिया है बूस्टर में। तो इन सभी को नोट भी कर लीजिएगा आप। आप इस पूरे लेक्चर को बहुत ही ध्यान से लास्ट तक देखिएगा। लास्ट में आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में देना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन भी दबा लें जिससे आपको समय पर सबसे पहले नोटिफिकेशन मिल सकेगा। मई 2024 के Current Affairs की Ebook आपको ऐप पर मिल जाएगी, हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में। तो इसको प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। अगला क्वेश्चन है, लोकसभा चुनाव 2024 में सबसे अधिक वोटों के अंतर से जीतने वाले सांसद कौन बने हैं? आंसर हो जाएगा शंकर लालवानी। तो शंकर लालवानी लोकसभा चुनाव 2024 में सबसे अधिक वोटों के अंतर से जीतने वाले सांसद बने हैं। देखिए यहां पर बात आई है पुष्पेंद्र सरोज की, तो ये 2024 में सबसे कम उम्र के सांसद बने हैं, 25 साल 3 महीने की उम्र में। आपको याद रखना है कि पुष्पेंद्र सरोज का संबंध समाजवादी पार्टी से है। रविंद्र दत्ताराम वायकर 2024 में सबसे कम वोटों से जीत हासिल करने वाले व्यक्ति हैं। इन्होंने 48 वोटों से जीत हासिल की है। इनका संबंध शिवसेना पार्टी से है। सी आर पाटिल 2019 में सबसे अधिक वोटों से जीतने वाले सांसद थे। चलिए इस क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो शंकर लालवानी मध्य प्रदेश की इंदौर लोकसभा सीट से चुनाव लड़ रहे थे और उन्हें 11.72 लाख से अधिक वोटों के अंतर से जीत हासिल हुई है। इसके अलावा इसी इंदौर लोकसभा सीट पर एक और रिकॉर्ड बना है कि चुनाव के अब तक के इतिहास में नोटा को सबसे ज्यादा वोटें प्राप्त हुई हैं। कितनी वोटें प्राप्त हुई हैं? दो लाख अठारह हजार छह सौ चौहत्तर वोट हासिल हुई हैं, जो कि अब तक के इतिहास में सबसे ज्यादा नोटा को वोटें प्राप्त हुई हैं। अब हम डिस्कस करेंगे सबसे अधिक वोटों से जीतने वाले उम्मीदवार को। तो पहला नाम है शंकर लालवानी का, जो कि मध्य प्रदेश की इंदौर सीट से लड़ रहे थे। बीजेपी के ये प्रत्याशी थे। इन्हें 11 लाख से अधिक वोटों से जीत हासिल हुई है।
दूसरे नंबर पर है रकीबुल हुसैन, जो कि असम की धुबरी सीट से लड़ रहे थे, कांग्रेस पार्टी के ये उम्मीदवार थे। इन्हें 10 लाख से अधिक वोटों से जीत हासिल हुई है। तीसरे नंबर पर है शिवराज सिंह चौहान, जो कि मध्य प्रदेश की विदिशा सीट से लड़ रहे थे बीजेपी पार्टी से, और इन्हें आठ लाख इक्कीस हजार से अधिक वोटों से जीत हासिल हुई है। चौथा नाम है सी आर पाटिल का, ये गुजरात की नवसारी सीट से लड़ रहे थे और बीजेपी के ये प्रत्याशी रहे हैं। इन्हें सात लाख तिहत्तर हजार से अधिक वोटें प्राप्त हुई हैं, यानी जीत का अंतर इनका सात लाख तिहत्तर हजार से अधिक का रहा है। अमित शाह जी जो कि गृह मंत्री हैं, ये गुजरात की गांधीनगर सीट से लड़ रहे थे और इन्हें सात लाख चवालीस हजार से अधिक वोटों के अंतर से जीत हासिल हुई है। तो ये हैं सबसे अधिक वोटों से जीतने वाले उम्मीदवार 2024 के। लोकसभा चुनाव 2024 की बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो 2024 में जो लोकसभा के चुनाव आयोजित हुए हैं, ये 18वीं लोकसभा के लिए हुए हैं। 543 सीटों पर चुनाव आयोजित करवाए गए थे। बहुमत का आंकड़ा है लोकसभा में दो सौ बहत्तर और जो सत्रहवीं लोकसभा है इसका कार्यकाल 16 जून 2024 को समाप्त हो रहा है। उससे पहले 18वीं लोकसभा का गठन किया जाएगा। लोकसभा के बारे में भी बेसिक जानकारी डिस्कस कर लेते हैं। तो लोकसभा का वर्णन भारतीय संविधान के अनुच्छेद इक्यासी में किया गया है। इसे हाउस ऑफ द पीपल कहा जाता है और इसके जो सांसद होते हैं उनका चुनाव जनता के द्वारा प्रत्यक्ष रूप से किया जाता है और इसे भारतीय संसद का निम्न सदन भी कहा जाता है। तो हमारी संसद में दो सदन हैं, एक है राज्यसभा, एक है लोकसभा। तो जो राज्यसभा है ये अपर हाउस कहलाता है और लोकसभा लोअर हाउस कहलाता है। लोकसभा का कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। अगर कोई व्यक्ति लोकसभा के लिए चुनाव लड़ना चाहता है तो उसके लिए न्यूनतम आयु होनी चाहिए 25 वर्ष। भारतीय संविधान के द्वारा आवंटित की गई है लोकसभा के लिए 550 सीटें, जिसमें से 530 सदस्य राज्यों के द्वारा चुनकर आते हैं और 20 सदस्य केंद्र शासित प्रदेशों के द्वारा चुनकर के आते हैं। आरक्षण की बात करें लोकसभा में तो 543 सीटों में 412 सीटें सामान्य हैं और अनुसूचित जाति के लिए चौरासी और अनुसूचित जनजाति के लिए सैंतालीस सीटें आरक्षित की गई हैं। पोस्टर में हम डिस्कस करेंगे भारत की छह नेशनल पार्टियां। आपको याद रखना है कि चुनाव आयोग के द्वारा छह पार्टियों को ही नेशनल पार्टी का दर्जा दिया गया है। आप लोग कई बार कंफ्यूज होते हैं कि आठ पार्टियां हैं, नौ पार्टियां हैं। अब केवल छह पार्टियां ऐसी हैं जिन्हें राष्ट्रीय पार्टी का दर्जा दिया गया है। तो पहली पार्टी है आम आदमी पार्टी। इसकी स्थापना 2012 में की गई थी और इसके वर्तमान में प्रमुख कौन है? अरविंद केजरीवाल। दूसरी पार्टी है बीएसपी यानी बहुजन समाज पार्टी। इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में की गई थी। मायावती इसकी वर्तमान में लीडर हैं। और तीसरी पार्टी है बीजेपी यानी भारतीय जनता पार्टी, तो इसकी स्थापना 1980 में की गई थी। जेपी नड्डा इसके वर्तमान में प्रमुख हैं। चौथी पार्टी है communist party of India Marxist यानी सीपीआईएम, तो इसकी स्थापना उन्नीस सौ चौंसठ में की गई थी। सीताराम येचुरी वर्तमान में इसके अध्यक्ष हैं या इसके प्रमुख हैं।
और पांचवी पार्टी है इंडियन नेशनल कांग्रेस और इसकी स्थापना हुई थी दिसंबर अठारह में। मल्लिकार्जुन खड़गे इसके प्रमुख हैं। और छठी पार्टी आपको याद रखनी होगी जो कि कई बार एग्जाम में भी पूछी गई है, वो पार्टी है नेशनल पीपल्स पार्टी यानी एनपीपी। इसकी स्थापना जनवरी 2013 में की गई थी और इसके वर्तमान में प्रमुख हैं कॉनराड संगमा। तो ये हैं छह नेशनल पार्टियां भारत की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओडिशा विधानसभा में बीजेपी को बहुमत मिला है, इसने कितनी सीटें हासिल की है? आंसर हो जाएगा अठहत्तर। तो अभी ओडिशा में विधानसभा के चुनाव आयोजित करवाए गए थे और इन विधानसभा के चुनाव में बीजेपी को अठहत्तर सीटें हासिल हुई हैं और बीजेपी पहली बार ओडिशा में सरकार बनाने जा रही है। और जो नवीन पटनायक का शासनकाल था 24 साल का, ये अब समाप्त हो रहा है। अब यहाँ पर नए चीफ मिनिस्टर आएंगे। ओडिशा में एक सौ सैंतालीस विधानसभा की सीटें हैं, जिसमें से अठहत्तर सीटें बीजेपी को हासिल हुई हैं। और जो अभी तक पार्टी शासन में थी यानी बीजू जनता दल या बीजेडी, उसको इक्यावन सीटें प्राप्त हुई हैं और कांग्रेस पार्टी को चौदह सीटें प्राप्त हुई हैं। नवीन पटनायक की बात करें तो वो सन 2000 से कंटिन्यू ओडिशा के चीफ मिनिस्टर बने हुए थे। तो वो ओडिशा के इतिहास में सबसे अधिक समय तक मुख्यमंत्री रहने वाले व्यक्ति हैं। 4 जून 2024 को उनके कार्यकाल के 24 साल नवासी दिन पूरे हो चुके हैं और वो भारत के इतिहास के दूसरे ऐसे व्यक्ति हैं जो सबसे ज्यादा सीएम पद पर रहे हैं और भारत में सबसे अधिक समय तक सीएम पद पर रहने वाले व्यक्ति रहे हैं सिक्किम के मुख्यमंत्री पवन कुमार चामलिंग। पवन कुमार ओडिशा की बात करें तो इसका गठन 1 अप्रैल 1936 को हुआ था। 1 अप्रैल को उत्कल दिवस मनाया जाता है। राजधानी भुवनेश्वर है। राज्यपाल हैं वर्तमान में रघुवर दास। विधानसभा की एक सौ सैंतालीस, राज्यसभा की 10 और लोकसभा की 21 सीटें हैं। सिमलीपाल नेशनल पार्क ये ओडिशा राज्य में है, मयूरभंज जिले में है और भितरकनिका नेशनल पार्क ये केंद्रपाड़ा जिले में है। तो ये सभी नेशनल पार्क भी आप नोट कर लीजिएगा। अगर हम ओडिशा की लोकेशन देखें तो यहाँ पर स्थित है ओडिशा। इसकी सीमा छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश से लगती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार मिला है? आंसर हो जाएगा कृष्ण प्रकाश को। तो कृष्ण प्रकाश को अभी हाल ही में हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार प्राप्त हुआ है। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो जो श्रीनिवास आर कुलकर्णी हैं, इन्हें 100 पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। हेमंत खत्री को पीएसयू समर्पण पुरस्कार से अभी हाल ही में सम्मानित किया गया है। पूर्णिमा देवी वर्मन जो कि एक पर्यावरण कार्यकर्ता हैं, तो इन्हें अभी हाल ही में व्हीटली गोल्ड पुरस्कार दिया गया है। चलिए क्वेश्चन का डिस्कशन करते हैं। तो मुंबई पुलिस के एक ऑफिसर रहे हैं कृष्ण प्रकाश, तो इन्हें हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
यह पुरस्कार उन्हें मुंबई में प्रदान किया गया है और जो हिंदी साहित्य भारती पहल है, इसका काम है सांस्कृतिक और साहित्य प्रयासों को बढ़ाने के लिए बुद्धिजीवियों को एक मंच प्रदान करना, यानी कि जो संस्कृति से जुड़े हुए बुद्धिजीवी हैं या साहित्य से जुड़े हुए जो बुद्धिजीवी हैं, उन सभी को इकट्ठा करने का काम किसका होता है? हिंदी साहित्य भारती पहल का। तो इसके द्वारा ही अभी हाल ही में कृष्ण प्रकाश को हिंदी साहित्य भारती पुरस्कार दिया गया है। चलिए कुछ प्रमुख पुरस्कार डिस्कस कर लेते हैं। जैसे स्क्रिप्स नेशनल स्पेलिंग बी का खिताब बृहत सोमा ने जीता है। WHO Nelson Mandela पुरस्कार निमहंस नामक संस्था ने जीता है। UN military gender advocate of the year का अवार्ड मेजर राधिका सेन ने जीता है। कांस फ़िल्म फेस्टिवल जो कि फ्रांस के कांस शहर में आयोजित किए गए थे, इसमें बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड प्राप्त हुआ है अनुसुईया सेन गुप्ता को। Global excellence award Chandrakant Satija को प्राप्त हुआ है। अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार 2024 जेनी एरपेन वैक को प्राप्त हुआ है, जो कि जर्मनी की है। भारत की साहित्य अकादमी फेलोशिप से सम्मानित किया गया है रस्किन बॉन्ड को। यूनेस्को गिलर्मो कैनो पुरस्कार 2024 गाजा में फिलिस्तीनी पत्रकारों को प्रदान किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 में आईआईटी बॉम्बे ने कौन सा स्थान हासिल किया है? आंसर हो जाएगा 118वां। तो अभी हाल ही में क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 को जारी किया गया है। तो इसमें आईआईटी बॉम्बे 118वें स्थान पर है। तो इसमें दुनिया भर की जो टॉप यूनिवर्सिटी है, उनकी रैंकिंग प्रदान की गई है। तो इसमें अगर हम आईआईटी बॉम्बे की बात करें तो टॉप इंजीनियरिंग शिक्षण संस्थानों में इसने 150 संस्थानों में जगह बनाई है। यानी कि जो टॉप 150 संस्थान है, उसमें जगह बनाई है। तो आईआईटी बॉम्बे का स्थान रहा है 118वां। पिछले साल अगर हम बात करें तो आईआईटी बॉम्बे की जो रैंकिंग रही है, वो एक सौ उनचास रही है। लेकिन इस साल ये रैंकिंग बहुत सुधर गई है, 118वें स्थान पर पहुँच गया है आईआईटी बॉम्बे। और भारत के जो टॉप संस्थान है, उनमें नाम आ गया है किसका? आईआईटी बॉम्बे का। तो भारत में तो ये पहले नंबर पर है और दुनिया में 118वें नंबर पर। जो आईआईटी दिल्ली है, इसका 150वां स्थान है और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ़ साइंसेस की 211वीं रैंक है और आईआईटी खड़गपुर की 222वीं, आईआईटी मद्रास की 227वीं, आईआईटी कानपुर की 263वीं रैंक है और दिल्ली यूनिवर्सिटी की 328वीं रैंक है और दिल्ली यूनिवर्सिटी की 328वीं रैंक है। अगर हम क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी रैंकिंग 2025 की बात करें तो उसमें जो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ़ टेक्नोलॉजी है, इसे पहला स्थान हासिल हुआ है। दूसरा स्थान इंपीरियल कॉलेज लंदन को प्राप्त हुआ है। तीसरा स्थान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी को प्राप्त हुआ है। तो ये है टॉप थ्री यूनिवर्सिटी।
कुछ प्रमुख सूचकांक और रैंकिंग डिस्कस कर लेते हैं। जैसे अभी हाल ही में फोर्ब्स की रियल टाइम बिलियनियर लिस्ट जारी की गई थी, इसमें पहला स्थान इलॉन मस्क को प्राप्त हुआ था और ग्यारहवें स्थान मुकेश अंबानी को प्राप्त हुआ था। यात्रा और पर्यटन विकास सूचकांक 2024 में भारत की रैंक उनतालीस है और पहला स्थान अमेरिका का रहा है। अच्छा, अभी ग्लोबल सिटीज इंडेक्स 2024 को भी जारी किया गया था, जिसमें दिल्ली का स्थान 350वां और पहला स्थान न्यूयॉर्क का रहा है। प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2024 में भारत का एक और पहला स्थान नॉर्वे का रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2023-24 में भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य बनकर कौन उभरा है? आंसर हो जाएगा नीदरलैंड। तो भारत के द्वारा सबसे ज्यादा वस्तुएं निर्यात की जाती हैं यूएस को, यानी अमेरिका को, फिर निर्यात की जाती हैं यूएई को, ठीक है, और तीसरे नंबर पर कौन है? नीदरलैंड। तो दोस्तों ये भारत का तीसरा सबसे बड़ा निर्यात गंतव्य बनकर के उभरा है कौन? नीदरलैंड। ऑप्शन की अगर हम बात करें तो चाइना वित्त वर्ष 2024 में भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बना है। सिंगापुर की बात करें तो 2023-24 में भारत को सबसे अधिक एफडीआई सिंगापुर से प्राप्त हुआ है। और रूस की बात करें तो पिछले साल भारत ने रूस से सबसे अधिक कच्चा तेल खरीदा है। भारत नीदरलैंड को सबसे ज्यादा क्या निर्यात करता है? तो जो पेट्रोलियम प्रोडक्ट हैं, बिजली के सामान है, रसायन है और जो मेडिकल से संबंधित सामान है वो उसको प्रोवाइड करवाता है, निर्यात करता है। नीदरलैंड की बात करें तो यह यूरोप महाद्वीप में स्थित है। एम्स्टर्डम इसकी कैपिटल है। विलियम अलेक्जेंडर यहाँ के सम्राट हैं और यहाँ के प्राइम मिनिस्टर थे मार्क रूटे, तो इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया है। अच्छा, नीदरलैंड ने F I H hockey pro league 2022-23 के सीजन में जीत हासिल की थी। नीदरलैंड के जो निवासी हैं उन्हें डच कहा जाता है और नीदरलैंड को पहले हॉलैंड के नाम से भी जाना जाता था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश ने फिलिस्तीन को एक देश के तौर पर मान्यता प्रदान की है? आंसर हो जाएगा स्लोवेनिया। तो स्लोवेनिया देश ने अभी हाल ही में फिलिस्तीन को एक देश के तौर पर मान्यता दी है। स्पेन, आयरलैंड और नॉर्वे ने कुछ समय पहले ही फिलिस्तीन को एक देश के तौर पर मान्यता प्रदान की थी। यूरोप महाद्वीप के 27 देशों का एक संगठन है जिसे यूरोपीय यूनियन बोला जाता है। तो उसके 10 ऐसे सदस्य हैं जिन्होंने फिलिस्तीन को एक देश के तौर पर मान्यता दी है। तो स्लोवेनिया अभी हाल ही में 10वां सदस्य बना है जिसने फिलिस्तीन को मान्यता प्रदान की है। फिलिस्तीन को दुनिया के 140 से अधिक देशों ने मान्यता दे रखी है, लेकिन यूरोपीय देशों और अमेरिका ने फिलिस्तीन को देश के रूप में मान्यता नहीं दी है। इसी वजह से फिलिस्तीन संयुक्त राष्ट्र का परमानेंट मेंबर नहीं बन पा रहा है। फिलिस्तीन की बात करें तो इसका प्रशासनिक केंद्र है रामल्ला, राष्ट्रपति हैं महमूद अब्बास, प्रधानमंत्री हैं मोहम्मद मुस्तफ़ा और यहाँ की करेंसी मिस्र पाउंड, इजरायली न्यू सेकल और जॉर्डेनियन दीनार है।
स्लोवेनिया की भी बात कर लेते हैं तो ये है यूरोप महाद्वीप के कुछ देश। ये है यहाँ पर स्लोवेनिया, लुब्लियाना यहाँ की कैपिटल है और राष्ट्रपति हैं नताशा पिरक मुसर और प्रधानमंत्री हैं रॉबर्ट गोलोब और करेंसी है यूरो। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव 2024 में सबसे अधिक सीटें किस पार्टी ने जीती हैं? आंसर हो जाएगा तेलुगु देशम पार्टी, यानी जो चंद्रबाबू नायडू की पार्टी है तेलुगु देशम पार्टी, तो इसने सबसे ज्यादा सीटें हासिल की हैं। आपको याद रखना है कि आंध्र प्रदेश में अभी हाल ही में विधानसभा के चुनाव हासिल हुए थे, तो इसमें बीजेपी और तेलुगु देशम पार्टी का जो गठबंधन था उसको सबसे ज्यादा सीटें प्राप्त हुई हैं। आंध्र प्रदेश में विधानसभा की 175 सीटें हैं। वर्तमान में जगनमोहन रेड्डी आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर थे और अब चंद्रबाबू नायडू चौथी बार आंध्र प्रदेश के चीफ मिनिस्टर बन सकते हैं क्योंकि उनकी पार्टी को बहुमत हासिल हुआ है। तेलुगु देशम पार्टी की स्थापना 1982 में हुई थी और इसके वर्तमान में अध्यक्ष हैं चंद्रबाबू नायडू। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अच्छा, अभी जो लोकसभा चुनाव हुए हैं इसमें चंद्रबाबू नायडू की पार्टी यानी टीडीपी को 16 सीटें हासिल हुई हैं और केंद्र सरकार में इनकी बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका हो गई है। आंध्र प्रदेश विधानसभा चुनाव 2024 का परिणाम देख लेते हैं। तो बहुमत का आंकड़ा कितना है? 88, टीडीपी को 135, जनसेना पार्टी को 21 और भारतीय जनता पार्टी को 8 सीटें प्राप्त हुई हैं। आपको याद रखना है कि तेलुगु देशम पार्टी, जनसेना पार्टी और बीजेपी का गठबंधन है आंध्र प्रदेश में और वाईएसआर कांग्रेस पार्टी को 11 सीटें हासिल हुई हैं। आंध्र प्रदेश की स्थापना 1 नवंबर 1956 को की गई थी। अभी वर्तमान में राज्यपाल हैं एस अब्दुल नजीर। विधानसभा की 175, राज्यसभा की 11 और लोकसभा की 25 सीटें हैं। भाषा के आधार पर बनने वाला पहला राज्य आंध्र प्रदेश था। उन्नीस सौ बावन में आंध्र प्रदेश की गठन की घोषणा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी ने किस देश के डिजाइन स्कूल रूबिका के साथ समझौता किया है? आंसर हो जाएगा फ्रांस। तो दोस्तों फ्रांस का एक डिजाइन स्कूल है जिसका नाम है रूबिका, तो उसके साथ अभी हाल ही में भारत की यूनिवर्सल एआई यूनिवर्सिटी ने समझौता किया है। और आपको याद रखना है कि भारत की पहली आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस यूनिवर्सिटी का क्या नाम है? Universal AI university. तो उसी ने अभी हाल ही में फ्रांसीसी डिजाइन स्कूल रूबिका के साथ समझौता किया है और इस समझौते के तहत महाराष्ट्र के करजत नामक स्थान पर एक स्कूल को डिजाइन किया जाएगा। तो इसी के लिए ये समझौता हुआ है। चलिए कुछ important current affairs डिस्कस कर लेते हैं। तो नासा के आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस प्रमुख कौन बने हैं? डेविड सलबागनी। और watsonx dot A I artificial intelligence tool किसने बनाया है? नासा और आईबीएम ने। शी जिनपिंग के दर्शन पर आधारित एआई मॉडल अभी हाल ही में चाइना ने लॉन्च किया है। दुनिया में पहली बार किस देश ने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस राजनयिक यानी डिप्लोमेट नियुक्त किया है? यूक्रेन।
आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस से संचालित यातायात प्रबंधन प्रणाली शुरू की गई है सिक्किम में। माइक्रोसॉफ्ट और ओपन एआई मिलकर के एक एआई सुपर कंप्यूटर बनाएंगे जिसका नाम होगा स्टारगेट। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 में भारत ने कुल कितने मेडल जीते हैं? सात मेडल जीते हैं। तो अभी हाल ही में ताइवान एथलेटिक्स ओपन 2024 का आयोजन ताइवान की कैपिटल ताइपे में किया गया है, जिसमें भारतीय एथलीटों ने सात मेडल जीते हैं, जिसमें से तीन गोल्ड, तीन सिल्वर और एक ब्रॉन्ज मेडल है। जो डीपी मनु है उन्होंने भाला फेंक में गोल्ड मेडल, केरल की नैना जेम्स ने महिलाओं की लंबी कूद में गोल्ड मेडल और अंकेश चौधरी ने पुरुषों की 800 मीटर दौड़ में गोल्ड मेडल हासिल किया है। इसी प्रकार से सोमनाथ चौहान ने 800 मीटर स्पर्धा में सिल्वर, देव मीना ने पाँच दशमलव एक शून्य मीटर की छलांग लगा करके सिल्वर मेडल हासिल किया है और नित्या रामराज ने महिलाओं की 100 मीटर बाधा दौड़ में सिल्वर मेडल हासिल किया है और वीके विसम्या ने महिलाओं की 400 मीटर दौड़ में ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है। तो ये मेडल आप नोट कर सकते हैं। दोस्तों ये थे आज के Current Affairs के क्वेश्चन। चलिए अब हम कल के Current Affairs के क्वेश्चन एक बार रिवाइज कर लेते हैं, फिर इसके बाद जनरल नॉलेज के पिटारे को डिस्कस करेंगे। लास्ट में पूछेंगे आपसे क्वेश्चन जिसका आंसर कमेंट बॉक्स में बताना है। तो कल का पहला क्वेश्चन था, हल्ला टॉमस डॉटेर किस देश की राष्ट्रपति बनी है? आइसलैंड। एनएचआरसी की कार्यकारी अध्यक्ष कौन बनी है? विजया भारती सयानी। भारतीय रेलवे किस अभ्यारण्य में ट्रैक पर कैनोपी ब्रिज बनाने की योजना बना रहा है? होलोंगापार गिब्बन अभ्यारण्य। आईआईएम कामरूप किस राज्य में बनाया जाएगा? असम। पर्यावरण दिवस कब मनाया गया है? 5 जून को। तंबाकू नियंत्रण के लिए ब्रांड एम्बेसडर पीवी सिंधु को बनाया गया है। 8 लाख करोड़ रुपए का बाजार पूंजीकरण पार करने वाली सात सातवीं कंपनी कौन बनी है? एसबीआई। किस देश में पहली बार जीवित कैंसर रोगी में सुअर का लीवर प्रत्यारोपित किया गया है? चाइना। रुचिरा कंबोज के संगठन में भारत की स्थायी प्रतिनिधि थी जो रिटायर हो गई हैं? यूएन। लोकसभा चुनाव 2024 में किस गठबंधन को बहुमत प्राप्त हुआ है? एनडीए को। जनरल नॉलेज के पिटारे में हम भौतिक राशि और उनके मात्रक डिस्कस करेंगे, जैसे बल का मात्रक न्यूटन, दाब का मात्रक पास्कल, ताप का मात्रक केल्विन, विद्युत धारिता का फेरड, ज्योति फ्लक्स का ल्यूमेन, ज्योति तीव्रता का कैंडेला, ठोस कोण का स्टेरेडियन, तलीय कोण का रेडियन और लेंस की क्षमता का डायप्टर, ध्वनि की तीव्रता का डेसिबल, चुंबकीय क्षेत्र का गॉस, आयतन का घन मीटर और शक्ति का जूल प्रति सेकेंड या वाट और विद्युत प्रतिरोध का ओम। तो ये सभी मात्रक आप नोट कर सकते हैं। कल के Current Affairs में आपसे पूछा गया था कि मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन होती है, तो वो होती है यकृत यानी कि लीवर। तो लगभग सभी लोगों ने इसका आंसर लीवर बताया हुआ है।
आज का क्वेश्चन है आपके लिए, बल का एसआई मात्रक क्या होता है? जो भी इसका राइट आंसर हो कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिएगा, यहाँ पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल को भी ज्वाइन कर लीजिएगा, इसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है। हमारे ऐप को भी डाउनलोड कर लीजिएगा, ऐप पर आपको paid course, e book, test series, PDF, daily quiz ये सभी मिल जाएगा। इसके अलावा May 2024 के Current Affairs की Ebook मिल जाएगी, हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में। सिक्स मंथ के Current Affairs और ईयरली Current Affairs की Ebook भी आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों मीडियम में मिल जाएगी। तो इन सभी को प्राप्त करने के लिए ऐप को जरूर डाउनलोड करें।